सर ये कैसे हो जाता है? मेजर जनरल वी के दरता एक पहले अगर रियक्शन आपसे, फिर मेजर जनरल संजे सोई से. देखिए ऐसा कि जो आप टुकडे टुकडे गैंग की बात कर रहे हैं, और ये किसकी शैप पे काम करते हैं, ये दुनिया के अंदर बहुत सारी शक्ति हैं, जो अपना रूत्वा बना के रखना चाहती हैं, वो चाहती हैं कि वहाँ जहाँ भी कोई डेमोक्राटिक गवर्मेंट हो, वो इनकी कटपुतली के तौर पर काम करें, हिंदोस्तान में, भारत में आज के दिन में एक अच्छी स पाएं लेकिन हम कटपुतली नहीं बने, यही कारवाई इन्होंने डीप सेट ने, जो एंजियोज हैं, जो सोरस है, बंगला देश में बहुत सारे एंजियोज हैं, जो एंजियोज जो जिनका नाम आ रहा है कि वो जिसको परदान मंतिरी बिदा देना चाहिए, जो एक नोबल लेवरेट में हैं, वो भी एंजियोज हैं, बिलकुल, तो यह जो सारी शक्ति हैं, इनको डीप स्टे लेगी, तो यही आग लगती है, यही तरीका है इनका, तक्ता पलट करने का, जिस भी देश में तक्ता पलट हुआ, यही पैटर्न इस्तमाल किया जाता है, और जो हो जो तक्ता आर्न फोर्स को भी मिला लिया दिया अपने साथ में, और फिर वो अपनी एक कट पुतली सरका और आते हैं आर्मी चीफ और जिस तरह से वो बोल रहे हैं, आप मतलब सूचिए कि क्या यह राइट है उनके पास, ऐसा लग रहा है जैसे हमने पाकस्तान में नहीं देखा है, कि सेना ही चलाती है सब, सेना ही सब फ्रेंट पर होती है, कुछ वैसा ही नज़र आया था, ऐसा तेरे बारवा के डिक्टेटर हैं, ताना शाह है, यह हमारे धरम के खिलाफ हैं, भारत की गोद में हैं, और बांगला देश में बढ़ा इंपॉटन देश है, अगर देखा जाए तो यह मैनमार और भारत दोनों के साथ सीमाय लगती हैं, भारत को अगर तीन परदेश पसंद नहीं आ रहे थी, और यह इस तरह करके, क्या आगे इसी तरह के नेरेटिव भारत में सेट होगा, और जो सीमा के साथ सेटे हुए, वहाँ से इस तरह के आतंगवादी, कट्टरवादी लोग भारत में भेजे जाएंगे, मैं आओंगे सर, यह important point है, क्योंकि भारत के अगर देखें, तो फिर अब आगे क्या, कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं, उन पर भी मैं आओंगी, लेकिन शेख हसीना अब आगे क्या करेंगी, यह सिलसिलेवार तरीके से, फटा फट से ग्राफिक्स के जरीए आपको बताते हैं, कि विदेश में नाई सिरे से वाप पास ऑप्शन है, वो वो ऑप्शन समने दिखाए, क्या वो उनकी रणीनीती होगी, यह देखने वाली बात होगी, लेकिन इस बीच, शेख हसीना के बेटे का एक बड़ा दावा सामने आता है, शेख हसीना के बेटे का अजीब वो जो जो हैं, वो क्या दावा करते हैं, कि अब राजनीती से सन्यास ले लेंगी, शेख हसीना, बांगला देश में जो कुछ हुआ, उससे हम बहुत निराज हैं, जब शेख हसीना ने देश की सत्ता संभाली थी, देश में बहुत ध्रश्टाचार था, देश गरीब हुआ करता था, लेकिन मा ने बांगला देश को ए आतंकवाद से सुरक्षित रखा और आपको याद होगा, कि आरक्षन का ये जो मुद्दा जब शुरू हुआ था, तो वो किस तरह से धदका, जब उनको आतंकवादी कह दिया गया था, जब उनको देश-द्रोई कह दिया गया था, और ये माना जा रहा था, दर असल वो ए ऐसे ही नेत्रित्व के हक़दार हैं, बांगला देश की हालाद नियन्तरन से बाहर है। teor और यह जो उनके बेटें हैं। अफगानस्तान पर तो ऐसी हालाद ऐसी तस्वीरे महां से निकल कर सामने आई थी अपने श्रीलंका से भी देखा होगा कि इसी तरह की तस्वीरे सामने निकल कर आई लेकिन आईए अब हम आपको बताते हैं क्योंकि देखे बैचकों का दौर इधर भारत में भी जा रही है हम अपने एक्सपर्ट से तो क्वेक रियाक्शन लेंगे ही लेकिन सर्वदली ये बैचक जो यहां हुई उसमें विदेश मंत्री ने क्या बताया ये फटाफट से हम आपको बता देते हैं कि सरकार बांगलादेश आर्मी के टच में है और नाजुक स्थिती चुकी है लेकिन जो भी स्थिती होगी जैसी स्थिती होगी वो बताएंगे वो बताया जाएगा बीस हजार भरत ये चातर लोट चुके हैं शेख हसीना को थोड़ा वक्त देना चाहते हैं इंतजार कर रहे हैं कि शेख हसीना क्या चाहती हैं राहुल गांदी ने पूचा क्या बाहरी ताकत है उन्हों ने कहा कि इसके पीचे ये कह रहे थे और जैशंकर ने ये कहा कि ऐसा कहना अभी कुछ भी जल्दबाजी होगा विपक्ष ने ये कहा कि हम सरकार के साथ हैं तो ये सरवदलिय बैठक में किसने क्या कहा और विदेश मंतरी ने बताया कि किसने क्या कहा विपक्ष ने कहा कि हम सरकार के साथ हैं उनके साथ खड़े हैं लेकिन आईए हम आपको दिखाते हैं यहां तो बैचकों का दौर जारी है लेकिन बांगलादेश की जब हम चर्चा यहां पर कर रहे हैं और थोड़ी देर पहले यही हम आपको बता भी रहे थे कि यह जो हालात वो इतने ज्यादा कैसे बिगड़ गए आरक्षन की बांग को लेकर या आरक्षन की बात से दरसल ये मुद्दा था जब ये शुरू हुआ था लेकिन धीरे धीरे किस तरह से स्थिती और खरीब जो खराब है वो होती चली गई और कैसे ये हालात हो गए गुस्सा क्यों था र साथी साथ 1971 जंग में शामिल जो लोग हैं उनके परिजनों को उनके जो नातीप होते हैं उनको भी उसमें शामिल कर लिया जाता है ये दरसल था उनका ये कहना था कि मेरिट के आदार पर होना चाहिए क्यों बार बार उनको दिया जाए ठीक है जो उन्होंने किया वो किया लेकिन अब जो उनके ना तीप होते बाकि जिन लोगों को शामिल कर लिया गया है वो आखिर क्यों किया गया है रिजर्व वेशन कोटा 30% से घटा कर 7% कर दिया गया शेख हसीना का अस्तिफा उसके बाद होता है ये टर्निंग पॉइंट जब यहाँ पर आता है और वो देश छोड़ कर निकल जाती है 45 मिनट का समय उनको दिया जाता है ये अल्टिमेटम उनको दिया जाता है कि आप छोड़ देजे बांगलादेश को इतना ही नहीं बलकि उससे पहले वो अपनी आवाम के नाम वो अपनी जो नागरिक है उनके नाम वो दरसल एक संदेश भी वो एक भाशन जो है वो रेकॉर्ड करना चाहती थी लेकिन वो उनको रेकॉर्ड करने नहीं दिया गया बीच में ही उनको ये अल्टिमेटम दे दि करती हैं जो शासन करती हैं उनको 45 मिनिट में कह दिया जाता है कि आप छोड़ दिजिए और ये धाका कि तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर बंग बंधु जहां पर मुझेख मुझेबुर की मूर्ति को किस तरह से ध्वस्त किया जाता है ये आपने देखा